आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार and welcome back to your own channel Dream Dose. ये जो वीडियो है आप समझ लो 10 नंबर आपका इस वीडियो से कंफर्म है, अगर आप सही तरीके से आप कर लेते हो तो। जो भी चीज़ें मैं आपके सामने यहाँ रखने वाला हूँ ये पेपर एनालिसिस पे है। पेपर एनालिसिस मतलब जिस पैटर्न पे दरोगा में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उस पैटर्न पे आपको ये वीडियो प्रोवाइड किया जा रहा है। तो अगर आपका एक्साइज एसआई देने वाले हो, ठीक है, चाहे आपका अपकमिंग बिहार दरोगा है, चाहे बिहार दरोगा मेंस है, इस वीडियो को अंत तक देखिएगा क्योंकि आपका जो नंबर है इस वीडियो से कंफर्म होने वाला है। एक चीज और, इस वीडियो में हम लोग क्या-क्या कवर करने वाले हैं, सबसे पहले हम उस पर थोड़ा नजर डालते हैं। सबसे पहले हम लोग करेंगे सेंसस, ठीक है, जो भी सेंसस है बहुत इंपॉर्टेंट है, 2 से 3 नंबर क्वेश्चन डायरेक्टली आपको सेंसस से जनगणना से हर साल पूछा जाता है। उसके बाद है आपका भार-, भारत के जो भी खनिज है, मिनरल्स ऑफ इंडिया। उसके बाद जलप्रपात देखेंगे, उसके बाद जो समुद्री तट है वहां से भी क्वेश्चंस बनते हैं तो वो देखेंगे। अगर आप एक डेडिकेटेड कैंडिडेट हो और अगर आपने पेपर एनालिसिस किया है तो आप समझ जाओगे कि सर क्या पढ़ाने वाले हैं, ठीक है, और आप इस चीज का जो वैल्यू है आप समझोगे। उसके बाद हम बात करेंगे झील का बात करेंगे, उसके बाद माउंटेन पासेस जो कि पर्वतीय दरे हैं, हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है। उसके बाद जैव मंडल जो संरक्षित क्षेत्र है, अभी भी दरोगा में क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है, तो बायोस्फीयर रिजर्व दैट मीन्स जैव मंडल जो संरक्षित क्षेत्र है वो देखेंगे। उसके बाद जितने भी डैम है, जितने भी बांध है, ठीक है, भारत का वो देखेंगे। Important tiger reserve, one of the most important topic है टाइगर रिजर्व, ठीक है। और उसके बाद नेशनल पार्क। टोटल ये 10 टॉपिक हम आपके सामने रखने वाले हैं। अगर आपका रिस्पॉन्स अच्छा रहा, क्योंकि मुझे पता है इस तरीके से आपको पूरे यूट्यूब पे मैं आपको, अ, इंश्योर करता हूं, ठीक है। देखो पढ़ा, पढ़ने के लिए बहुत चीज़ है और पढ़ाने वाले भी बहुत है, बट हमें वो पढ़ना है और इस तरीके से पढ़ना है जो एग्जाम्स में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। स्टार्ट करते हैं। उससे पहले देखिए आप लोग बस एक ही सपोर्ट आपसे चाहता है, वो है आपका सब्सक्राइब। अगर अभी तक Dream Dose को सब्सक्राइब नहीं की हो और अगर बिहार में आपको दरोगा बनना है तो मैं फिर से कहूंगा जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हर एक सब्सक्राइब हमको मोटिवेट करता है कि मैं आपके लिए बेहतरीन Pdf भी प्रिपेयर करूं। देखिए Pdf बेहतरीन आपके लिए प्रिपेयर किया गया है। और जो 64 पोस्ट है, अगर आप चाहते हो कि इसको आप श्योर सिलेक्शन, जो आपका एक्साइज का जो 64 पोस्ट है इसको श्योर शॉर्ट अगर आपको निकालना चाहते हो तो 2024 वाला जो ग्रुप बनाया गया है उसमें आप जरूर जुड़ जाए। उसमें हर एक चीज आपको कंप्लीट करवा दिया गया है, चाहे वो बिहार स्पेशल से क्वेश्चन पूछे, चाहे वो आपका वर्ल्ड हिस्ट्री से 3 क्वेश्चन रहेगा वहां से, तो नीचे लिंक होगा, आप जुड़ जाइएगा। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं सेंसस को बाद में करेंगे, लास्ट में करेंगे, क्योंकि उसमें थोड़ा लंबा हमें टाइम लगेगा, तो उसको लास्ट में। सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है और जो, आ, जल्दी कंप्लीट हो सकता है उसको कवर करते हैं। और अगेन खुद बैठ के लिखा हूं इस चीज को, तो आप इसका वैल्यू तभी समझोगे जब आप प्रीवियस ईयर पेपर, तो प्रीवियस ईयर पेपर भी जरूर देख लीजिएगा।
सबसे पहले हम लोग बात करते हैं खनिज का। यहाँ खनिज लिखा हुआ है, यहाँ उत्पादन राज्य और यहाँ प्रमुख। देखिए ये सब डिटेल में भी आपको पढ़ाया गया है, तो यहाँ सिर्फ हम आपको वही बताएंगे जो एग्जाम में 80% क्वेश्चंस जो आपका डायरेक्ट भीड़ेगा। देखिए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं यहाँ खनिज है, यहाँ उत्पादन राज्य और ये प्रमुख जो खान है, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं तांबा का। आपको पता है तांबा कॉपर, जो मानव ने सबसे पहला कोई अगर धातु को यूज किया था तो वो था आपका तांबा, ये भी चीज याद रखिएगा, ठीक है। तो कॉपर, कॉपर में सबसे ज्यादा कौन सा स्टेट है जो कॉपर प्रोड्यूस करता है, तो ये याद रखिएगा मध्य प्रदेश करता है। इस साइड जो मैंने लिखा है मतलब कौन सा राज्य सबसे ज्यादा उस चीज को प्रोड्यूस करता है। तो सबसे पहले कॉपर का बात करें, तांबा का बात करें तो मध्य प्रदेश में सब सबसे ज्यादा ये प्रोड्यूस करता है। और इसका खान देखे तो, तो खेतरी का खान झुंझुनू और अलवर, खेतरी एंड झुंझुनू तो आप पक्का याद रखना ये कहाँ है, खेतरी और झुंझुनू तो आपका राजस्थान में है। और बालाघाट, बालाघाट कहाँ है, तो ये मध्य प्रदेश में। तो बालाघाट हो गया किसका खान, तो आपका तांबा का। खेतरी और झुंझुनू किसका खान है, तो तांबा का, याद रखिएगा। तो बालाघाट मध्य प्रदेश में और आपका खेतरी और झुंझुनू जो है आपका राजस्थान में। उसके बाद हीरा का बात करें तो सबसे ज्यादा प्रोड्यूस करता है आपका मध्य प्रदेश और इसका खान जो है ये है आपका पन्ना, ये आपका पता होगा हीरा और पन्ना। तो पन्ना का जो खान है वो बहुत फेमस किस लिए है, तो हीरा के लिए। सोना याद होगा आपको, सोना सबसे ज्यादा प्रोड्यूस करता है कर्नाटका। इसका दो खान याद रखना है, केजीएफ मूवी आपने देखा होगा, तो एक है कोलार की खान और एक है आपका हट्टी की खान। तो कोलार की खान और हट्टी के खान ये किस चीज के लिए फेमस है, तो सोना के लिए फेमस है। और ये कहाँ है, तो ये कर्नाटका में है। और सबसे ज्यादा सोना भी कौन प्रोड्यूस करता है भारत में, तो कर्नाटका ही करता है। उसके बाद चांदी, चांदी याद रखिएगा सबसे ज्यादा प्रोडक्शन राजस्थान करता है। और जवार की खान ये राजस्थान में ही है, तो जवार की खान जो है आपको याद रखना है, जवार की खान किस चीज के लिए फेमस है, तो आपको याद रखना है ये है आपका चांदी के लिए। उसके बाद जिप्सम, जिप्सम आपको पता होगा, जिप्सम से बहुत सारे चीज हम लोग बनाते हैं, जैसे कि प्लास्टर ऑफ पेरिस हो गया, ये सब, ठीक है। तो जिप्सम का अगर हम लोग बात करें तो सबसे ज्यादा कौन प्रोड्यूस करता है, तो राजस्थान। और कौन सा जिला, तो राजस्थान का जो हनुमानगढ़ जिला है वो करता है। उसके बाद टीन, टीन सबसे ज्यादा प्रोड्यूस कौन करता है, छत्तीसगढ़। और छत्तीसगढ़ का कौन सा जिला में इसका खान है, तो बस्तर जिला में, ठीक है, याद रहेगा। उसके बाद माइका में आते हैं, ठीक है। तो माइका आपको पता है जो आपका जो इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्री होता है, ठीक है, मतलब विद्युत जो उद्योग होता है उसमें माइका का यूज किया जाता है, ठीक है। और सबसे ज्यादा जो माइका कौन सा स्टेट प्रोड्यूस करता है, तो वो है आपका आंध्र प्रदेश। और आंध्र प्रदेश का जो नेल्लोर जिला है वहां से सबसे ज्यादा क्या होता है, आपका माइका का प्रोडक्शन होता है, ठीक है, याद रखिएगा। ये झारखंड में भी जो आपका कोडरमा जिला ये सब है वहां भी माइका का प्रोडक्शन होता है। उसके बाद जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जहां सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, वो है दरोगा का फेवरेट लौह अयस्क। सबसे ज्यादा प्रोडक्शन कौन करता है, याद रखिएगा लौह अयस्क आयरन ओर्स, तो आपको याद रखना है उड़ीसा। अब याद रखना कुदेरमुख इस बार भी पूछा गया था, ये एक क्या है, एक माउंटेन भी है, ठीक है। और यहाँ जो इसका खान है किसका, आयरन ओर्स का, लौह अयस्क का, तो लौह अयस्क का खान है कुदेरमुख, कहाँ है, कर्नाटका। बेलाडीला ये भी पूछा गया है, कहाँ है, छत्तीसगढ़ में। और क्योंझर ये कहाँ है, तो आपका उड़ीसा में। तो ये दो तो पक्का आपको याद रखना है, कुदेरमुख एंड बेलाडीला। बेलाडीला कहाँ है, तो आपका छत्तीसगढ़, और कुदेरमुख कहाँ है, तो आपका कर्नाटका, ठीक है, और क्योंझर ये उड़ीसा, ये तीनों खान है, ठीक है। कहाँ कहाँ है वो भी मैंने बता दिया। सबसे ज्यादा प्रोडक्शन कौन करता है आयरन ओर्स, तो उड़ीसा। उसके बाद हम लोग आते हैं कोयला। अगेन कोयला बहुत इंपॉर्टेंट है। कोयला सबसे ज्यादा प्रोडक्शन कौन करता है? छत्तीसगढ़। अब याद रखो झरिया एंड धनबाद, यहाँ क्या है? कोयला का खान है। झरिया और धनबाद ये कहाँ है? झरिया और धनबाद झारखंड में। तेलचर बहुत बार पूछा गया, तेलचर कहाँ है? तो उड़ीसा में। तेलचर कहाँ है? तो उड़ीसा में। एक याद रखने का सिंगरौली और एक याद रखिएगा सिंगरैनी। तो सिंगरौली कहाँ है? तो मध्य प्रदेश में, और सिंगरैनी कहाँ है? तो ये तेलंगाना में है। उसके बाद कोरबा, कोरबा कहाँ है? तो छत्तीसगढ़ में है। पूछा गया था कोरबा, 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 तो छत्तीसगढ़ में। और रानीगंज याद रखिएगा ये वेस्ट बंगाल में है। और सबसे पुराना अगर कोयला का कोई खान है, कोयला फील्ड है, तो वो है आपका रानीगंज। और उसके बाद देखिएगा नेवेली, नेवेली आपको पता होगा ये तमिलनाडु में। तो झरिया धन, झरी, झरिया और धनबाद जो आपका झारखंड में है, तिलचर उड़ीसा में है, सिंगरौली आपका मध्य प्रदेश में है, कोरबा छत्तीसगढ़ में है, रानीगंज वेस्ट बंगाल में है, और सिंगरैनी तेलंगाना और नेवेली तमिलनाडु में। और याद रखना सबसे पुराना कोयल फील्ड कौन सा है? तो रानीगंज है। याद रखना ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है, यहीं से पूछने जाने की हंड्रेड परसेंट संभावना है। ये बीपीएससी में पूछा गया तो आपको याद रखना है थोरियम सबसे ज्यादा प्रोड्यूस कौन करता है? थोरियम, थोरियम तो केरल। थोरियम का याद रखिएगा लो अयस्क क्या होता है सबको पता है, लो अयस्क बोल रहा हूं कि अयस्क क्या होता है इसका, अयस्क और कौन सा, तो मोनजाइट। यूरेनियम का क्या होता है? यूरेनियम का क्या होता है? यूरेनियम का क्या होता है? तो पीच ब्लेंड होता है, याद रखिएगा। यूरेनियम का जो और का नाम क्या होता है? पीच ब्लेंड। और थोड़ा है ना ये थोरियम, थोरियम का मोनजाइट होता है, ठीक है, ऐसे मैंने आपको करवाया है पहले भी, मोनजाइट। तो थोरियम का क्या होता है? मोनजाइट होता है, ठीक है, मोनजाइट क्या इसका अयस्क का नाम क्या है? मोनजाइट। वही यूरेनियम का क्या होता है? तो पीच ब्लेंड होता है, दोनों याद रखना, पीच ब्लेंड यूरेनियम, ठीक है। और आपका जो आ, आपका जो थोरियम है, ठीक है, जो थोरियम है उसका क्या होगा? मोनजाइट। अब देखिए ये ये बीपीएससी में भी क्वेश्चन पूछा गया था कि जो आपका थोरियम है, ठीक है, थोरियम सबसे ज्यादा कौन प्रोड्यूस करता है? तो आपको याद रखना है थोरियम जो प्रोड्यूस करता है सबसे ज्यादा कौन करता है? तो वो है आपका, देखिए तो थोरियम से ज़्यादा प्रोड्यूस कौन करता है? तो आपको करता है केरल। और यूरेनियम सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस कौन करता है? तो आपको याद रखना है आंध्र प्रदेश। एक बहुत फेमस खान है किसका? यूरेनियम का, जादूगोरा। तो ये कहाँ है? तो आपको याद रखना है झारखंड में। बॉक्साइट एंड आपका क्रोमाइट ये कौन प्रोड्यूस करता है? तो सबसे ज्यादा तो आपको याद रखना है उड़ीसा। बॉक्साइट किसका और है? तो एल्यूमिनियम का अयस्क है, याद रखिएगा। और मैंगनीज सबसे ज्यादा प्रोड्यूस कौन करता है? तो मध्य प्रदेश। बस आपको खनिज में इतना ही पढ़ना है एग्जाम से पहले, ठीक है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं। तो पहला टॉपिक था हमारा खनिज, ठीक है। उसके बाद हम लोग आते हैं जलप्रपात। यहाँ से हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है, इस बार भी पूछा जाएगा। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं जोग हो गया, गोरसोप्पा हो गया, महात्मा गांधी हो गया, ये सब जो है किस नदी पे है? तो शरावती नदी पे है। ये सब जो है एक ही, आप कह सकते हो कि एक ही आ, जलप्रपात का नाम है, चाहे जोग बोले, चाहे गुरसोप्पा बोले, चाहे महात्मा गांधी बोले, एक ही जलप्रपात का ये नाम है, ठीक है। और ये कहाँ है? तो शरावती नदी पे, कहाँ? तो कर्नाटका में। गोकक जलप्रपात याद रखिएगा, घाट प्रभा, गोकक कहाँ, किस नदी पे है? तो घाट प्रभा, कहाँ? तो घाट प्रभा आपको अच्छे से याद रखना है, घाट प्रभा पे। शिव समुद्रम कहाँ है? शिव समुद्रम जलप्रपात कावेरी नदी में, कावेरी नदी पे कहाँ है? तो कावेरी नदी पे, कहाँ है? तो कावेरी नदी पे। येन, येन कहाँ है? तो आपको याद रखना है नर्मदा नदी पे है और ये मध्य प्रदेश में। धुआंधार कहाँ है? तो नर्मदा नदी पे है, ये भी मध्य प्रदेश में। कपिल धारा, धारा धारा आ रहा है ना, धार धार, ठीक है, धार किसी चीज से पड़ने से क्या होता है, नरम हो जाता है, तो थोड़ा इस तरीके से दिमाग लगाइएगा, ठीक है। तो धुआंधार नर्मदा, कपिल धारा आपका नर्मदा, ये दोनों मध्य प्रदेश में याद रखिएगा। और येन भी जो है मध्य प्रदेश में। शिव समुद्रम कहाँ है? तो ये आपका कर्नाटका में है, अच्छे से याद रखिएगा। और गोकक कहाँ है? तो ये आपका कर्नाटका में है। चुलिया, अच्छे से याद रखना, चुलिया एंड पुंसा, ये दोनों राजस्थान में है, चुलिया और पुंसा, और दोनों चंबल नदी पे है। हुंडरू अच्छे से याद रखिएगा, स्वर्ण रेखा नदी पे है और ये झारखंड में है, ठीक है। हुंडरू कहाँ है? स्वर्ण रेखा नदी पे, और ये झारखंड के रांची में है, याद रखिएगा, रांची में आता है हुंडरू, ठीक है। उसके बाद चित्रकूट बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ये कहाँ है? तो ये बस्तर जिला में है। किसका बस्तर जिला? तो ये छत्तीसगढ़ में है। किसको? और याद रखिएगा चित्रकूट को ही भारत का नायग्रा बोला जाता है। आपने पढ़ा होगा नायग्रा जलप्रपात, मैंने आपको पढ़ाया था, ठीक है, जो यूएस और कनाडा के बॉर्डर पे है, तो याद रखिएगा। चित्रकूट को पूछा जाएगा कौन सा ऐसा जलप्रपात है जिसको भारत का नायग्रा कहा जाता है, तो चित्रकूट कहाँ है? तो छत्तीसगढ़ के बस्तर जिला में है और ये इंद्रावती रिवर पे है। होगेनकोल, होगेनकोल, होगेनकोल तो ये कावेरी नदी में है, याद रखिएगा, और ये तमिलनाडु में है। तो होगेनकोल कहाँ है? तो तमिलनाडु में है और ये कावेरी नदी पे है। दूध सागर बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, बहुत बार रिपीट हुआ है, तो ये मांडवी नदी पे, याद रखा, मांडवी नदी और गोवा और कर्नाटका के बॉर्डर पे है, अच्छा है, इंपॉर्टेंट है। कुंचिकल, ये अगेन ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि भारत का जो सबसे ऊंचा जलप्रपात है वो कुंचिकल है और ये कहाँ है? तो वाराही नदी पे है, वाराही नदी पे है और ये कर्नाटका पे है। उसके बाद है नुआ, नुआ कल, आ, नुआ लिकाई और लिंग लांगसियांग, ठीक है। देखो इसको बोलना लांगसियांग और इसको बोलना नुहा कलाई, कलाई, नुहा कलाई, ठीक है। तो नुहा कलाई और लांगसियांग कहाँ है? तो मेघालय में है, याद रखना। अतेरीपल्ली झरना कहाँ है? तो ये केरल में है, ठीक है। निनियाई झरना कहाँ है? निनियाई, नी, इसको चलिए ऐसा लिखा जाता है इंग्लिश में, नी नियाई, ठीक है। निनियाई कहाँ है? निनियाई, तो ये कहाँ है आपका गुजरात में है। डुडुमा और बरह पानी कहाँ है? तो ये उड़ीसा में। बस इतना ही आपको याद रखना है, इससे ज़्यादा आपको जो जलप्रपात है उसमें कुछ याद नहीं रखना है। जोग पक्का याद रखना, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये दूध सागर बहुत इंपॉर्टेंट है, कुंचिकल बहुत इंपॉर्टेंट है, चित्रकूट बहुत इंपॉर्टेंट है, हुंडरू बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ बस इसको देख के चले जाना, बस इससे बाहर आपको कुछ नहीं पढ़ना है। अब कुछ समुद्री तट हम लोग कर लेते हैं क्योंकि अभी भी देखोगे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कोरोमंडल तट, अगर हमें इस तरीके से ड्रॉ करूं तो सबसे पहले हम लोग ये पूर्वी तट जो है इसका बात करते हैं। तो सबसे पहले अगर कोरोमंडल देखोगे तो तमिलनाडु से लेकर आंध्र प्रदेश, तो तमिलनाडु यहाँ है, तमिलनाडु से आंध्र प्रदेश क्या है आपका, तो ये है तमिलनाडु से आंध्र प्रदेश, ये है कोरोमंडल तट, ठीक है। और कृष्णा और कावेरी के बीच में, ठीक है, कृष्णा और आपका कृष्णा और कावेरी के बीच में, कृष्णा और कावेरी के बीच में, ठीक है। तो याद रखिएगा कोरोमंडल तट बेसिकली किसका, कौन सा स्टेट को कवर करता है, तो तमिलनाडु से लेकर आंध्र प्रदेश, और रिवर का बात किया जाए तो कावेरी टू कृष्णा, और ये ईस्टर्न कोस्ट में है, याद रखना कौन सा कौन सा ईस्टर्न कोस्ट मतलब पूर्वी तट पे है। उसके बाद है उत्तरी सरकार तट, तो उत्तरी सरकार जो तट है यहाँ से फिर आंध्र प्रदेश स्टार्ट होगा, तो आंध्र प्रदेश से लेकर उड़ीसा तक, तो आंध्र प्रदेश से उड़ीसा तक इसको क्या बोला जाता है, तो उत्तरी सरकार तट, आंध्र प्रदेश से उड़ीसा तक। और याद रखिएगा कृष्णा टू महानदी, अगर ये ये अगर नहीं भी याद है ना, ये पक्का याद रखना कि कौन सा कौन सा स्टेट को कवर करता है, और ये भी ईस्टर्न कोस्ट में। तो पहला था कावेरी से कृष्णा, उसके बाद है आपका कृष्णा टू महानदी, तो उत्तरी सरकार तट आंध्र प्रदेश से आपको उड़ीसा तक याद रखना है। उसके बाद है उत्कल तट, तो उत्कल क्या होगा, उत्कल उड़ीसा वाला पार्ट को बोलते हैं, तो उड़ीसा से लेके बंगाल तक जो होगा, मतलब महानदी से लेके, महानदी से लेके आपका हुगली, आप समझ रहे होगे, ठीक है, जैसे जैसे ऊपर जाओगे तो ये क्या होगा, रिवर जो है ऊपर वाला शिफ्ट होते जाता है। तो उत्कल तट है उड़ीसा, उड़ीसा से लेके बंगाल तक, और ये भी ईस्टर्न कोस्ट में महानदी से हुगली तक। अब हम लोग आते हैं वेस्टर्न कोस्ट में, इस, इस वाले भाग में सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कोंकण, ठीक है, या सह्याद्री तट का। तो ये महाराष्ट्र, गोवा और कर्नाटका को कवर करता है, कोंकण तट या सह्याद्री तट, ठीक है, याद रखिएगा। मालाबार आपको पता है, केरला वाले तट को मालाबार बोलते हैं, और कठियावाड़ी तट जो है सौराष्ट्र, यहाँ तक ही इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यहीं तक है। उसके बाद कठियावाड़ी तट सौराष्ट्र तट को बोलते हैं, और किनारी और कन्नड़ तट जो है कर्नाटका वाला को। ये पांच सबसे इंपॉर्टेंट है, बस यहीं से क्वेश्चन बनते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। तो ये हो गया, हमने टोटल तीन टॉपिक यहाँ कवर किया। उसके बाद हम लोग आते हैं महत्वपूर्ण झील, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हर बार यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो भारत के महत्वपूर्ण झील किस किस टाइप की झील होते हैं, मैं उतना डिटेल में नहीं जा रहा हूँ, बस जहां जहां आएगा मैं आपको बताते हुए चलूंगा। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं पेंगोंग झील, बहुत ही फेमस झील है, याद रखिएगा, ये लद्दाख में है। पेंगोंग कहाँ है, लद्दाख में है। देखिए ऐसे तो जितना भी ताल आएगा, ला, जिसके बीच लास्ट में ताल आएगा, ठीक है, तो वो कहाँ होगा, तो वो उत्तराखंड में होगा। बस ये तीन को याद रखिएगा, चंद्रताल, सूरजताल एंड रेणुका, ये तीन जो है आपका हिमाचल में है। चंद्रताल, चांद हो गया, सूरज हो गया, दोनों कहाँ, हिमालय पे सबसे पहले दिखता है। तो चंद्रताल, सूरजताल और रेणुका। एक क्वेश्चन पूछा गया था कि सबसे छोटा जो रामसर साइट है इंडिया का वो कौन सा है, तो याद रखिएगा सबसे छोटा जो रामसर साइट है, और ये आर्टिफिशियल है, मतलब कृत्रिम है, ठीक है। सबसे छोटा रामसर साइट कौन सा है, तो वो है आपका पचहत्तर रामसर साइट है हमारा। सबसे छोटा वाला कौन सा है, तो रेणुका है। सबसे बड़ा कौन है, तो सुंदरबन है, ठीक है, याद रखिएगा रामसर साइट। और यह चंद्रताल, सूरजताल और रेणुका, यह है आपका हिमाचल प्रदेश में। उसके बाद चोलामू, बहुत बार ये रिपीट हुआ है चोलामू, ठीक है, और पेंगोंग भी याद रखिएगा। चोलामू सिक्किम में, और भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात जो है वो चोलामू है। लोकटेक मतलब बिहार का दरोगा का फेवरेट क्वेश्चन। लोकटेक झील कहाँ है, तो सबसे पहले याद रखिएगा ये मणिपुर में है, पहला क्वेश्चन। दूसरा, पूर्वोत्तर भारत का मतलब नॉर्थ ईस्ट का सबसे बड़ा मीठे पानी का झील कौन सा है, तो वो भी बोलोगे आप लोकटेक झील। या आपको पूछेगा कि पूर्वोत्तर भारत का सबसे बड़ा झील क्या है, पूर्वोत्तर भारत का नॉर्थ ईस्ट का, तब भी बोलोगे आप लोकटेक झील। इसी झील में एक आपको पता है तैरता हुआ, पूरा दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है, नेशनल पार्क, जिसको हम लोग केबुल लामजाओ नेशनल पार्क बोलते हैं। तो मणिपुर में है, पूर्वोत्तर भारत का सबसे बड़ा है। इस झील में केबुल लामजाओ नेशनल पार्क तैरता हुआ दुनिया का एकमात्र राष्ट्रीय पार्क, पूर्वोत्तर भारत का सबसे सबसे बड़ा मीठे पानी का है। सबसे बड़ा मीठे पानी किसका? पूर्वोत्तर भारत का। और पूरे भारत का बोलेगा तो उल्लर झील। उल्लर झील कहाँ है? तो अभी हम लोग आगे पढ़ेंगे, वो है आपका कहाँ? तो वो है आपका जम्मू कश्मीर में। उसके बाद है चिल्का, बहुत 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 इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा। चिल्का एक लेगुन लेक है। लेगुन मतलब क्या होता है? देखिए अगर ये तट है, ठीक है, और यहाँ क्या है, ये सागर है, सी है, तो जब सी से पानी, जो सी है, जैसे कि सी है, यहाँ अरेबियन सी है, ठीक है, यहाँ से पानी आके और यहाँ जमा हो जाए, तो जहाँ सी से पानी आके जमा हो जाता है और वो एक क्या होता है, झील का स्वरूप ले लेता है, तो उसको लेगुन बोलते हैं। तो सिंपल बोलना, लेगुन झील मतलब क्या होता है, मतलब उसका पानी जो होगा कहाँ होगा, वो मतलब समुद्र से आके उसमें जमा हो गया होगा और समुद्र से बाद में किसी कारण वो कट जाता है, तो इसमें जो पानी जमा है वो क्या है, वो खरा पानी होगा। तो बोलेगा कि भारत का सबसे बड़ा खरे पानी का झील कौन सा है, याद रखना सबसे बड़ा, वहां ये नहीं लगाया हुआ है कि लेगुन है कि वो इनलैंड है। इनलैंड मतलब होता है क्या, कोई धरती पे, मतलब वहां कहीं से पानी नहीं आ रहा है, मतलब समुद्र से पानी वानी नहीं आ रहा है, ठीक है। तो पूछेगा कि भारत का सबसे बड़ा खरे पानी का झील कौन सा है, तो आपको याद रखना है चिल्का झील। बोलेगा कि भारत का सबसे बड़ा लेगून झील कौन सा है, तो बोलोगे चिल्का झील। और बोलेगा कि भारत का सबसे बड़ा खरे पानी का इंडलैंड, इंडलैंड मतलब लैंड पे, धरती पे, ठीक है, कौन सा झील है, ठीक है, धरती पे, कहीं से पानी उसमें झील मतलब समुद्र से नहीं आ रहा है, तब बोलोगे सांबर झील, ठीक है, समझ में आया इस तरीके से। देखो तो चिल्का लेक उड़ीसा, उड़ीसा में है, खरे पानी का सबसे बड़ा लेगून झील है, याद रखिएगा। पुलिकट झील बहुत बार रिपीट हुआ है, पुलिकट कहाँ है, तो आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के, के बीच में है, बट मैक्सिमम पार्ट जो है पुलिकट का वो आंध्र प्रदेश में है, तो दोनों में से कोई एक ही देगा आपको, अगर दोनों दे दिया तो आंध्र प्रदेश मारना, ठीक है। तो पुलिकट झील जो है आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के बीच में है और ये भी एक लेगुन झील है। लेगुन झील मैंने बता दिया, मतलब उसका पानी जो होगा समुद्र से आया होगा और खरा होगा। यह झील सतीश धवन उप, जो सतीश धवन है आपको पता है, सतीश धवन स्पेस सेंटर है, ठीक है, जो कि आंध्र प्रदेश में जहां से रॉकेट लॉन्च होता है, तो वो भी किसे पुलिकट झील के समीप है, याद रखना है। बेम्बार झील सबसे बड़ा लेगुन वाला झील कौन सा है, चिल्का। सबसे बड़ा खरे पानी का झील कौन सा है, चिल्का। बट सबसे लंबा अगर बोले तो वेम्बानाड झील याद रखना है, जो कि आपका केरल में है, याद रखिएगा। सांबर झील याद रखिएगा राजस्थान में है ये, ठीक है। सर्वाधिक खारा है, इनलैंड है, लेकिन याद रखना ये इंडलैंड है, इनलैंड, इनलैंड ड्रेनेज लेक है, मतलब यहाँ बोलेगा कि सबसे बड़ा खरे पानी का झील कौन सा है, ठीक है, तो इनलैंड अगर लिखा हो तो आपको याद रखना है सांबर झील। सांबर झील कहाँ है? तो राजस्थान में सर्वाधिक खारा है। लोनार झील आपको याद रखना ये महाराष्ट्र में है, ये क्रेटर निर्मित। अब क्रेटर क्या होता है? एक तो आपने लेगुन पढ़ा, क्रेटर क्या होता है? क्रेटर मतलब ये है कि ज्वालामुखी, ज्वालामुखी था, ज्वालामुखी का जो ऊपर वाला भाग होता है, ठीक है, उसमें अगर पानी जम जाता है तो उसको हम लोग क्रेटर झील बोलते हैं, ठीक है। तो ऊपर वाला भाग में बारिश हुआ चाहे कुछ हुआ, ऊपर वाला ज्वालामुखी में भर गया, तो आपको याद रखना है आपको क्या है, तो महाराष्ट्र का क्रेटर झील है, याद रखना। लोनार याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका पानी अभी भी लाल टाइप का है। तो लोनार जो है कहाँ है? तो महाराष्ट्र में, और ये क्रेटर झील है। डल झील याद रखिएगा जम्मू कश्मीर में है, इसको श्रीनगर का गहना बोला जाता है। तो डल झील कहाँ है? तो आपका श्रीनगर में, जम्मू कश्मीर में, और श्रीनगर का इसको गहना बोला जाता है। उल्लर झील मैंने बताया था बहुत इंपॉर्टेंट है, जम्मू कश्मीर में है, भारत का सबसे बड़ा मीठे पानी का झील है, याद रखिएगा। सबसे बड़ा मीठे पानी का झील कौन सा है? तो उल्लर झील, जो कि कहाँ है आपका जम्मू कश्मीर है। बोलेगा पूर्वोत्तर भारत का सबसे बड़ा मीठे पानी का झील कौन सा है? तो लोकटक झील, वही झील है लोकटक झील जिसमें कि आपका तैरता हुआ नेशनल पार्क है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं टेक्टोनिक। अब याद रखना ये जो उल्लर झील है ये टेक्टोनिक लेक है, टेक्टोनिक झील है, मतलब ये जब किस चीज से बना हुआ है, तो नीचे आपको पता होगा धरती के नीचे क्या है, टेक्टोनिक प्लेट। जब दो टेक्टोनिक प्लेट टकराते हैं तो क्या होता है कि कभी कभी ये नीचे धंस जाता है, तो इसी धंसा वाला पा-, पार्ट में पानी जमा हो गया है, तो ये टेक्टोनिक झील है, याद रखिएगा। निजाम सागर और हुसैन सागर, सागर सागर, ठीक है, निजाम और हुसैन ये कहाँ है? तो हैदराबाद में, आपको डायरेक्टली याद रखना है। निजाम सागर हुसैन सागर कहाँ है? हैदराबाद में। कोल्लेरू झील बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, आंध्र प्रदेश में, अगेन ये एक लेगुन झील है। ये देखो ऐसे तो ताल ताल जितना आएगा आप कहाँ मारोगे? उत्तराखंड मारोगे, बट सूरज ताल आए चंद्र ताल आए तो हिमाचल मारोगे, और भोज ताल आएगा तो मध्य प्रदेश मारोगे। तो भोज ताल कहाँ है? मध्य प्रदेश में। उकाई झील कहाँ है? तो गुजरात में है। अब ये याद रखना। डिडवाना हो गया, ये सब मैंने ट्रिक से भी याद करके रखा है, तो 2024 वाला जो बैच में है, ठीक है, सब ट्रिक वाला भी देख लेना और डिटेल वाला भी देख लेना, ये फास्ट रिवीजन में करवा रहा हूँ, ठीक है। डिडवाना झील हो गया, जयसमंद हो गया, पिचोला हो गया, राणा प्रताप सागर हो गया, जवाहर सागर हो गया, ये सब आपका राजस्थान में है। डिडवाना, जयसमंद, पिचोला, राणा प्रताप और जवाहर सागर, याद रखना। उसके बाद वे नाग जहां है ना, नाग, नाग जहां आ जाए याद रखना वो जम्मू कश्मीर। वैरी नाग हो गया, शेष नाग हो गया, अनंत नाग हो गया, जम्मू कश्मीर। और ऊपर मैंने आपको क्या करवाया था, उल्लर झील जो सबसे मीठे पानी का झील है वो कहाँ है आपका, तो वो भी आपका जम्मू कश्मीर में। डल झील वो भी कहाँ है आपका, जिसको श्रीनगर का गहना बोला जाता है, तो वो भी आपका जम्मू एंड कश्मीर, ठीक है। नाग शब्द वाले झील जम्मू कश्मीर और ताल शब्द वाले उत्तराखंड। बट एक्सेप्शन वाला जो मैंने बताया, जैसे सूरज ताल हो गया, सूरज ताल, चंद्र ताल हिमाचल प्रदेश, बट भोज ताल आपका मध्य प्रदेश। बाकी ताल जो आएगा आप क्या मारोगे, उत्तराखंड। अब देखो जम्मू कश्मीर में नाग, नाग आएगा तो जम्मू कश्मीर, अनंत नाग झील, बैरी नाग झील, शेष नाग झील, नगीना झील, विष, विष किसके अंदर होता है? नाग के अंदर, तो विष, विष नसर झील, तो विष याद रखना, विष नसर झील। उसके बाद मानसा बल, मानसा बल भी अच्छे से याद रखना, बहुत जम्मू कश्मीर में क्या होता है, बहुत सारा बल फोर्स रखना पड़ता है, होता है ना, आर्मी बल लगाए रहते हैं वहाँ, तो मानस बल झील, डल झील और उल्लर झील अच्छे से याद कर लेना, एक एक चीज यहीं से आने वाला है। उत्तराखंड का बात करूँ तो जितना ताल ताल हो, नैनीताल, सात ताल, रक्षा ताल, ठीक है, माला ताल, देवताल, ठीक है, नेकुचिया ताल, खुरपा ताल, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो मैंने एकदम एक एक हाथ से बोलते हो ना, प्रिंट लिखा तो नहीं हूँ मैंने हाथ से, बट एक एक चीज मैंने टाइप किया है। देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जहां जहां मैंने ब्लैक लगाया ना, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट है। रूपकुंड झील ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है कि रहस्यमयी झील कहाँ है, रहस्यमयी झील तो ये उत्तराखंड में, और इसी रहस्यमयी झील को हम लोग रूपकुंड झील बोलते हैं या कंकाल झील बोलते हैं, अच्छे से याद रखना। हिमाचल प्रदेश सूरज ताल और चंद्रताल और रेणुका याद रखोगे। उत्तर प्रदेश राम, राम अयोध्या याद रखना, तो रामगढ़ ताल जो है उत्तर प्रदेश में है। सबसे ऊंचा कौन सा था? चोलामू झील। मणिपुर में सबसे इंपॉर्टेंट लोकटेक झील, ठीक है। उसके राजस्थान मैंने बता दिया, ये सब है। नक्की झील एक बार पक्का याद रखना, ये भी पूछा गया है, बोला जाता है, चलिए इसके पीछे कहानी के पीछे नहीं जाएंगे। नक्की झील याद रखना आपको राजस्थान। बाकी मैंने करवा दिया था, राजसमंद हो गया, जयसमंद हो गया, फतेह सागर हो गया, डिडवाना हो गया, सांबर हो गया, पिचोला हो गया, ठीक है, एकदम। उसके बाद कुछ और पॉइंट हम लोग देख लेते हैं। उसके बाद महाराष्ट्र में तो मैंने बता ही दिया था लोनार जो कि क्रेटर झील, और एक याद रखना शिव क्या है, महान है, तो शिव सागर झील याद रखना। उसके बाद केरल, केरल का याद रखना पेरियर, याद रखना केरल का जो पेरियर झील है ये क्या है, पहला तो एक कृत्रिम झील है, और याद रखना इसमें क्या होता है, रिवर से पानी आता है, मतलब इसका पानी खरा नहीं है, इसको ऑप्शन में आपको एलिमिनेट करने आएगा, मतलब ये रिवर से पानी आया, ये लेगून झील नहीं। उसके बाद अष्टमुद्दी झील बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, अष्टमुद्दी झील केरल। उसके वेम्बार तो मैंने बता ही दिया, सबसे लंबा झील कौन सा है, तो आपका वेम्बार झील। उसके बाद एक क्वेश्चन पूछा गया था कि कायल क्या है, कायल क्या है, तो याद रखिएगा केरल के जो लेगून वाले जो झील होते हैं उसको हम लोग कायल बोलते हैं, याद रखना कायल क्या है, तो केरल के जो लेगून झील उसको हम लोग कायल कहते हैं। पेरियार झील एक मैंने बता दिया, आंध्र प्रदेश कोलेरू झील एंड पुलिकट मैंने बता दिया। मैक्सिमम पार्ट कहाँ है पुलिकट का, तो आंध्र प्रदेश में। उड़ीसा में चिल्का झील मैंने बता दिया, सबसे बड़ा लेगून झील है। मेघालय में याद रखना उमियाम झील, क्या मैंने बोला, उमियाम झील। पंजाब में हरिक्का बैरेज आप सबको पता है, हरिक्का बैरेज, हरिक्का बैरेज में क्या है, सतलज और आपका जो ब्यास है वहाँ उसका संगम होता है, वहीं से क्या होता है, इंदिरा गांधी कैनल निकलता है। ये सब मैंने आपको पढ़ा है। तो हरिक्का बैरेज और कांजली ये दोनों जो है पंजाब में है। दीपोर एंड चापनाल, ठीक है, ये असम में है। और उत्तर प्रदेश याद रखना गोविंद बल्लभ पंत सागर। इसका एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि सबसे बड़ा कृत्रिम झील कौन सा है, तो ये है गोविंद वल्लभ पंत सागर। और फुलहर झील भी कहाँ है, तो उत्तर प्रदेश में। बस ये पंद्रह पॉइंट आपको यहाँ से याद रखना है। बस यहाँ मैंने कुछ और अच्छा तरीके से लिख दिया है कि उल्लर झील जो कि क्या था, पूरे भारत का सबसे बड़ा मीठे पानी का झील जो है ये पूरे एशिया का सबसे बड़ा मीठे पानी का भी झील है और ये टेक्टोनिक गतिविधि से हुआ है, ये चीज़ मैंने आपको बताया था। उड़ीसा का चिल्का झील भारत का सबसे बड़ा खरे पानी का झील है, ये भी चीज़ मैंने आपको बता दिया था। केरल का जो वेम्बार झील है सबसे बड़ा लंबा झील है। सिक्किम का चोलामू झील जो इतने अच्छे से मैंने लिखा है ना, आपको खुद पढ़ने का मन करेगा, ठीक है। सबसे ऊंचा झील है चोलामू झील। लोनार झील एक अधिसूचित, इसके बारे में मैंने बता, बता दिया लोनार झील। कावरताल याद रखना, कावरताल ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जो कावरताल है, ठीक है, कावरताल ये कहाँ है? ये बेगूसराय में है, बिहार का बेगूसराय में। और ये एक ऑक्सबो लेक है, तो बिहार का मैंने अलग से भी करवा दिया आपको, क्योंकि बिहार से दो से तीन क्वेश्चंस रहेंगे। तो कावरताल याद रखिएगा, कावरताल जो झील है, ठीक है, और ये भारत का एक आपका वेटलैंड भी है, ठीक है, एक वेटलैंड भी है, ये चीज याद रखना है। भारत के सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सा है? मैंने गोविंद पल्लव, ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो इस चीज समझ में आ गया, तो ये चीज, ये टॉपिक भी हो गया हमारा झील वाला। अब हम लोग करते हैं दरा, माउंटेन, जो भी दरा, जितना भी दरे हैं, ठीक है, आपका सपोर्ट रहना चाहिए। जितने लोग अभी तक आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हो, ये बहुत गलत बात है, ठीक है। देखिए उसके बाद हम लोग बात करते हैं, तो जल्दी से आप लोग, ठीक है, मेरे मेहनत को देखते हुए जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और एक लाइक और एक बेहतरीन कमेंट छोड़ के जाइएगा। देखिए सबसे अब हम लोग बात करते हैं जितना भी हमारा माउंटेन पास है, मतलब दरे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं हमारा जम्मू कश्मीर और लद्दाख का, ठीक है। तो लद्दाख में आपको याद रखना है काराकोरम। काराकोरम जो दरा कहाँ है, तो लद्दाख में, और किसको जोड़ता है, तो लद्दाख से चीन को जोड़ता है। तो काराकोरम क्या करता है, लद्दाख से चीन को जोड़ता है, ये चीज आपको याद रखना है। उसके बाद जम्मू कश्मीर में आते हैं कि यहाँ कौन सा कौन सा है। सबसे पहले याद रखना बुर्जिल, बुर्जिल, बुर्जिल दरा जो है श्रीनगर से गिलगिट को जोड़ता है, और गिलगिट क्या है, पीओके में है, मतलब पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में है। तो बुर्जिल श्रीनगर से गिलगिट को, ठीक है। देखो मैंने बहुत इसको निमोनिक से लिखा है, सब श्री श्री पहले होगा। देखो जैसे कि बुर्जिल श्रीनगर से गिलगिट, ठीक है। उसके बाद है आपका जोजिला श्रीनगर से लेह, श्रीनगर से लेह, और बनीहाल श्रीनगर से जम्मू, ये तीनों याद रखना, ये तीनों जो है जम्मू कश्मीर में है, और जो मैंने काराकोरम बोला वो लद्दाख में। उसके बाद आते हैं हिमाचल प्रदेश, ये दरोगा में पूछा गया था शिव किला, तो शिव किला कहाँ है आपका, हिमाचल प्रदेश में, याद रखना। और ये हिमाचल को तिब्बत से जोड़ता है, ठीक है, कहाँ, हिमाचल को तिब्बत से जोड़ता है। ये जरूर याद रखना कि कौन कहाँ से है, ठीक है। अगर ये याद ना रख पाओ कि कौन किसको जोड़ता है। बारालच्चा क्या है, तो याद रखना बारालच्चा जो है ये भी हिमाचल में है, और ये हिमाचल को लेह से जोड़ता है या मनाली को लेह से जोड़ता है, बात बराबर ही। तो हिमाचल को लेह से जोड़ता है, सॉरी हिमाचल को लद्दाख से जोड़ता है या मनाली को लेह से जोड़ता है, ये चीज याद रखिएगा। रोहतांग ये शिमला को पंजाब से जोड़ता है, ये चीज याद रखिएगा, शिमला को पंजाब से। तो शिव किला हो गया, बारालच्चा हो गया और आपका रोहतांग हो गया।
कहाँ है? तो आपका हिमाचल में। उसके बाद उत्तराखंड का हम लोग बात करते हैं, लिपुलेख बहुत इंपॉर्टेंट है, लिपुलेख, नीति और माना और धर्म, ठीक है, ये सब जो है आपका कहाँ है? ये आपका उत्तराखंड में। अब देखिए उत्तराखंड का ये दरा है लिपुलेख, तो क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सा ऐसा दरा है जो मानसरोवर की यात्रा के लिए यूज किया जाता है, तो आपको याद रखना है लिपुलेख कहाँ है ये, तो उत्तराखंड में। उसके बाद नीति दरा कहाँ है, तो ये भी आपका उत्तराखंड में। माना, माना दरा जो है माना जाता है, अगर आपको काराकोरम ऑप्शन में ना दिया हो और एग्जाम में जो ऑप्शन में रहता है यही रहता है। भारत का जो सबसे ऊंचा दरा है वो कौन है आपका? माना दरा है। आपको ये चीज याद रखना है। और याद रखिएगा भारत का सबसे ऊंचा मोटरेबल रोड, जहां लोग मोटर गाड़ी लेके जा सकते हैं, सबसे ऊंचा वाला रोड कहाँ पे है, तो भी माना। तो याद रखिएगा लिपुलेख हो गया, नीति हो गया, माना हो गया और आपका जो धर्म हो गया, ठीक है। ये जितना भी आपका कहाँ है, तो ये सब जो है आपका कहाँ है, तो उत्तराखंड में। उसके बाद सिक्किम में आता है, सिक्किम में नाथुला एंड जेलीपला, ये दरोगा में पूछा गया था जेलीपला वाला, ठीक है। तो नाथुला एंड जेलीपला याद रखिएगा, ये कहाँ है, तो ये सिक्किम में है। उसके बाद तुजू दर्रा, याद रखना कौन सा ऐसा दर्रा है जो मणिपुर को म्यांमार से कनेक्ट करता है, तो याद रखिएगा तुजू दर्रा मणिपुर में है और ये मणिपुर को म्यांमार से कनेक्ट करता है, ठीक है, याद रहेगा। अब कुछ हम लोग देखते हैं साउथ इंडिया वाला, ठीक है, मतलब महाराष्ट्र से नीचे वाला। सबसे पहले याद रखना थाल घाट, तो थाल घाट जो है याद रखना थाल घाट ये मुंबई से नासिक को जोड़ता है। उसके बाद भोर घाट मुंबई से पुणे को जोड़ता है। उसके बाद पाल घाट कोचीन से चेन्नई को जोड़ता है, अच्छे से याद रखना पाल घाट कोचीन से चेन्नई को जोड़ता है, मतलब तमिलनाडु से केरला को जोड़ता है, इनडायरेक्टली आप बोलना चाहो तो। सेनगुटवन, ठीक है, सेनगोट, ठीक है, सेनगोट जो आपका तिरुवनंतपुरम से मदुरै को जोड़ता है, तिरुवनंतपुरम से मदुरै को जोड़ता है। तो थालघाट, भोरघाट, पालघाट और सेनगोट ये सब याद रखिएगा। उसके बाद अरुणाचल वाला देख लेते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सा ऐसा दर्रा है जिससे जो ब्रह्मपुत्रा नदी है जिस दर्रे से भारत में प्रवेश करती है, तो याद रखना यंगयाप दर्रा। और ये किसके बीच में है, तो अरुणाचल और तिब्बत के बीच में। सबसे पहले देख लो अरुणाचल में कौन सा कौन सा है, बोमडिला है, दीपू दर्रा है, दिहांग दर्रा है और यंगयाप, और एक सेला दर्रा भी है, सेला, तो ये भी सेला दर्रा भी अरुणाचल में। बोमडिला तवांग घाटी को और तिब्बत को कनेक्ट करती है, किसको, तवांग घाटी, तवांग अरुणाचल में ही है, ठीक है। सबसे बड़ा एशिया का सबसे बड़ा जो बौद्ध मठ है वो भी तवांग में है, ये भी चीज आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो बोमडिला आपको याद रखना है तवांग घाटी को तिब्बत से जोड़ता है, और दीपू दर्रा अरुणाचल से आपको म्यांमार को जोड़ता है, और यंग, यंगयाप जो है अरुणाचल प्रदेश को तिब्बत से जोड़ता है, और दिहांग जो है आपका अरुणाचल प्रदेश को म्यांमार से जोड़ता है। अगेन अगर ज्वाइनिंग वाला नहीं भी याद रखो, ऐसे आपको याद होगा अगर शुरू से पढ़ रहे हो तो, बट ये याद रखना कि कौन सा दर्रा कहाँ है। तो ये हो गया आपका दर्रा। उसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसको हम लोग बोलते हैं क्या, इसको हम लोग बोलते हैं आपका बायोस्फीयर रिजर्व, ठीक है, क्या बायोस्फीयर रिजर्व संरक्षित जैव मंडल। इस बार भी दरोगा में क्वेश्चन पूछा गया था कि सबसे उत्तर में, सबसे उत्तर में कौन सा हमारा, और एक दिन पहले ही मैंने Status में शेयर किया था। तो अभी भी अगर Status फॉलो नहीं करते हो, व्हाट्सएप वाला नीचे लिंक होगा, जुड़ जाइएगा, तो Status वाले क्वेश्चन आप जरूर, ये मैंने एकदम सेम टू सेम आपको एग्जाम से पहले बताया था। देखिए बायोस्फीयर रिजर्व संरक्षित जैव मंडल का अब हम लोग बात करते हैं, ठीक है। अब देखिए टोटल अगर हमारा जो बायोस्फीयर रिजर्व है वो 18 है पूरे भारत में अभी तक, उसमें से आपको याद रखना है जो 12 जो है आपका यूनेस्को के लिस्ट में भी शामिल है। तो टोटल कितना है, 18 है, उसमें से 12 क्या है, यूनेस्को के लिस्ट में शामिल है। अब याद रखिएगा नीलगिरी, नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व भारत का पहला बायोस्फीयर रिजर्व कौन था, तो नीलगिरी था, पहला पॉइंट। और दरोगा में ये क्वेश्चन पूछा गया कि सबसे बड़ा, ठीक है, जो बायोस्फीयर रिजर्व है वो कौन सा है, तो याद रखना कच्छ की खाड़ी जो कि गुजरात में है, ये सबसे बड़ा बायोस्फीयर रिजर्व है। और सबसे छोटा कौन सा है, तो डिब्रू सैखोवा जो कि आपका असम में है। एकदम बेहतरीन तरीके से मैं समझा रहा हूं। अब ये देखिए पूरा का पूरा आपका मैप आपके सामने है ये, ठीक है। तो ये है आपका पूरा का पूरा 18 बायोस्फीयर रिजर्व। देखिए आपको करना क्या है, देखिए क्योंकि 18 में 12 जो है यूनेस्को में है, तो आप 6 ऐसा याद कर लो जो यूनेस्को में नहीं है। तो उसी तरीके से हमने भी याद करके रखा है, ठीक है, कि कौन सा ऐसा 6 है जो यूनेस्को के लिस्ट में आपका नहीं है, बस आप वो याद कर लो। जैसे कि देखो यूनेस्को के लिस्ट में कौन सा कौन सा नहीं है, तो कोल्ड डेजर्ट, ठीक है, जो कोल्ड डेजर्ट है यहाँ जो आपको दिख रहा होगा ये कोल्ड डेजर्ट, तो कोल्ड डेजर्ट जो है आपका नहीं है। ये 6 जो मैंने लिखा है कोल्ड डेजर्ट, देखिए तो ये आपको दिख रहा होगा कोल्ड डेजर्ट, ठीक है, ये एक नहीं है। डिब्रू सैखोवा जो कि आपका डिब्रू सैखोवा ये असम में होगा, ठीक है, आप अरुणाचल यहाँ लिखा गया, डिब्रू सैखोवा ये असम में है, ठीक है, ये नहीं होगा। दिहांग नहीं होगा, मानस नहीं होगा, कच्छ नहीं होगा, और आपका शेषनाग। इसको बड़ा इजी है याद करने, ठीक है, मैं कभी याद भी इसको आपको करवा दूंगा, बट अभी देखो कोल्ड है, इतना ठंडा है, वहां कोई जाना नहीं चाहेगा, तो ये यूनेस्को की लिस्ट में नहीं है, ठीक है। अरुणाचल और असम में जो है वो तो है ही नहीं, अरुणाचल और असम में जो जो है आप बस इतना याद कर लो कि अरुणाचल और असम में जो जो है वो तो है ही नहीं। तो जैसे कि आपका डिब्रू सैखोवा ये असम में है तो ये नहीं है, दिहांग आपका अरुणाचल में है तो ये भी नहीं है, मानस आपका असम में है, मानस आपका असम में है तो ये भी नहीं है, कच्छ, कच्छ तो एकदम कच्छ एकदम लास्ट में है तो वहां कौन जाना चाहेगा, नमकीन वाला एरिया है तो इसमें भी नहीं है। और यहाँ तो शेषनाग आ रहा है, शेष चलम, शेषनाग आंध्र प्रदेश, तो ये भी आपका नहीं है, ठीक है, याद रहेगा। एक बार आप मैप पे आप जरूर देख लीजिएगा, सबसे उत्तर में कौन है तो कोल्ड डेजर्ट है, सबसे आपका पूरब में कौन है तो दिहांग है, ये सब चीज आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। ये देखिए सबसे दक्षिण में, ये मैंने लिख भी दिया है आपके सहूलियत के लिए। चलिए आगे देखिए, देखिए मैंने यहाँ आपके लिए लिखी भी। अब ये देखिए टोटल 18 जो है हमारा बायोस्फीयर रिजर्व है। क्या है मेरा टोटल 18 जो है मेरा बायोस्फीयर रिजर्व है। देखिए सबसे पहला हो गया आपका नीलगिरी, ठीक है, जो कि आपका तमिलनाडु, केरल एंड कर्नाटका में है, जो सबसे पहला था। इसको 1986 में ये किया गया था, 2000 में इसको यूनेस्को में शामिल किया गया। तो 1986 में पहला इसको बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किया गया भारत का जैव आरक्षित मंडल, और 2000 में इसको यूनेस्को की लिस्ट में शामिल किया गया। उसके बाद है नंदा देवी, आपको पता होगा, याद रखिएगा नीलगिरी, तमिलनाडु, केरला और कर्नाटका, आपको पता है ना, ये तीनों स्टेट में फैला हुआ है। तो नंदा देवी आपको पता है उत्तराखंड में, नोकरेक आपको अच्छे से याद रखना है मेघालय में है, ग्रेट निकोबार याद रखना ये सबसे दक्षिण में है, ग्रेट निकोबार सबसे दक्षिण में है। और गल्फ ऑफ मन्नार आपको याद रखना ये तमिलनाडु में है। उसके बाद मानस ये आपका कहाँ है, आपका ये असम में है और ये आपका यूनेस्को में नहीं है। सुंदरबन आपको याद रखना ये वेस्ट बंगाल में है। सिमलीपाल ये आपका उड़ीसा में है। डिब्रू सेखुआ ये असम में है, ये भी आपका नहीं है यूनेस्को के लिस्ट में। दिहांग दिबांग ये अरुणाचल प्रदेश में, ये सबसे पूर्वी है, सबसे पूर्वी कौन सा है तो अरुणाचल प्रदेश, और ये भी आपका यूनेस्को के लिस्ट में नहीं है। पंचमढ़ी ये कहाँ आपका मध्य प्रदेश में है। कंचनजंगा आप सबको पता होगा सिक्किम में है। अगस्त्य मलाई ये आपका केरल में है, अगस्त्य मलाई, ठीक है। और ये अचानकमार अमरकंटक ये आपका मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ दोनों के बॉर्डर पे है, ठीक है, इसलिए अमरकंटक और अचानकमार लिखा हुआ है। उसके बाद जो कच्छ है ये गुजरात में है और ये सबसे क्या है वेस्टर्न मोस्ट है, पश्चिम, सबसे पश्चिम वाले में कौन सा है तो आपका ये कच्छ है, और कच्छ भी आपका यूनेस्को के लिस्ट में नहीं है। कोल्ड डेजर्ट यही पूछा गया था इस बार दरोगा में, सबसे उत्तर में है और ये है आपका हिमाचल प्रदेश में। शेषचलम ये आंध्र प्रदेश में है, ये भी यूनेस्को के लिस्ट में नहीं है। और पन्ना जो सबसे लेटेस्ट है अठारहवां नंबर का 2011 में इसको बायोस्फीयर रिजर्व का दर्जा दिया गया था भारत में, और यूनेस्को लिस्ट में 2020 में इसको शामिल किया गया है। ठीक है, समझ में आया। चलिए अब हम लोग कुछ बात कर लेते हैं हमारा इंपॉर्टेंट डैम का, मतलब जो इंपॉर्टेंट डैम होते हैं यहाँ से भी क्वेश्चंस बनता है, तो इसका हम लोग पहले बात कर लेते हैं। यहाँ से भी एक क्वेश्चन आपका डन है, आएगा ही आएगा, ऐसा नहीं है कि नहीं आएगा। देखिए भारत के महत्वपूर्ण डैम, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं, देख लेते हैं ग्यारह परसेंट है, ठीक है, जितना कंप्लीट कर सकते हैं, दो पार्ट या तीन पार्ट और करके इसको खत्म कर लेंगे हम, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट में एक लंबा वीडियो ले लेंगे। देखिए गोदावरी, गोदावरी जैकवाड़ी। अब देखो गोदावरी जो रिवर है इस पे कौन सा कौन सा है, तो जैकवाड़ी परियोजना, ठीक है, ये कहाँ है, तो महाराष्ट्र में है। पोलावरम परियोजना ये कहाँ है, तो आपका आंध्र प्रदेश में है। और श्री राम सागर या पोचमपाद, ये दोनों को, ये दोनों एक ही मतलब डैम का नाम है, ठीक है, बांध का नाम है, श्री राम सागर या पोचमपाद, ठीक है। तो पोचमपाद हो गया या चाहे आपका श्री राम सागर हो गया, ठीक है, ये दोनों एक ही, और ये तेलंगाना में है। तो जैकवाड़ी हो गया, पोलवर, पोलावरम हो गया या श्री राम सागर हो गया, ये तीनों जो है आपका गोदावरी में है। ये जो जैकवाड़ी है ये महाराष्ट्र में है, पोलावरम आंध्र प्रदेश में है और श्री राम सागर तेलंगाना में है। उसके बाद सतलज का बात करते हैं, ठीक है, ये आपको पूछा गया था, ठीक है, नाथपा झाकरी, और ये भी पूछा जा चुका है। भाखरा नंगल और नाथपा झाकरी किस नदी पे है, तो सतलज नदी पे है। और जो आपका ये भाखरा नंगल है ये कहाँ है, तो हिमाचल प्रदेश और पंजाब के बॉर्डर पे है, ठीक है, याद रखना। पर एग्जाम में आपको सिर्फ हिमाचल ही दिखेगा। और नाथपा झाकरी कहाँ है, तो ये भी आपका हिमाचल प्रदेश में है। और याद रखिएगा सबसे ऊंचा ग्रेविटी बांध, सबसे हाईएस्ट, सबसे ऊंचा जो ग्रेविटी बांध है वो कौन सा है, तो याद रखिएगा सबसे ऊंचा ग्रेविटी बांध जो है, ऐसे सिंपल लिखा हुआ कि सबसे ऊंचा बांध कौन सा है, तो टेहरी बांध है, ठीक है, जो आपका टेहरी बांध है जो कि आपका उत्तराखंड में है। पर हाईएस्ट ग्रेविटी बांध कौन सा है, तो ये है आपका भाखरा, तो याद रखना। उसके बाद नर्मदा पे देख लेते हैं, सरदार सरोवर बांध, इंदिरा सागर बांध, ओमकारेश्वर बांध। तो सरदार सरोवर कहाँ है, तो ये गुजरात में है। इंदिरा सागर कहाँ है, तो मध्य प्रदेश में है। और ये ओमकारेश्वर कहाँ है, तो मध्य प्रदेश में है। तो सरदार सरोवर, इंदिरा सागर और ये ओमकारेश्वर ये कहाँ है, तो नर्मदा नदी पे, अच्छे से याद रखना। कृष्णा नदी का बात करते हैं तो नागार्जुन सागर, श्रीशैलम और अलमाटी, ये सब मैंने ट्रिक से भी आपको याद करवाया हुआ है। तो नागार्जुन सागर हो गया, श्रीशैलम हो गया और अलमाटी हो गया। तो जैसे कि नागार्जुन सागर है तो आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के बॉर्डर पे है नागार्जुन सागर बांध। श्रीशैलम ये आपका आंध्र प्रदेश में और अलमाटी ये आपका कर्नाटका में। चंबल नदी पे देखते हैं, गांधी सागर बांध, जवाहर सागर बांध और राणा प्रताप सागर बांध, ये तीनों जो है आपका चंबल पे है, मतलब चंबल नदी पे, ये नदी है। और ये गांधी सागर कहाँ है, तो मध्य प्रदेश में है। जवाहर सागर और राणा प्रताप सागर राजस्थान में है, ठीक है। उसके बाद हम लोग करते हैं झेलम का बात। आपको पता है कश्मीर में बहती है झेलम, ठीक है। तो किशन गंगा, ठीक है, और तुलबुल और यूरी, ये तीनों अच्छे से याद रखना, ये तीनों जो है आपका J for Jhelum, J for Jammu and Kashmir. तो झेलम में किशन गंगा, तुलबुल और यूरी, ये तीनों जो है बांध कहाँ बना हुआ है, झेलम नदी पे आपका कश्मीर में। चिनाब पे बहुत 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 इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है सलाल, दुलहस्ती एंड बगलीहार। सलाल, दुलहस्ती एंड बगलीहार बहुत बार पूछा गया है कि सलाल, दुलहस्ती एंड बगलीहार किस नदी पे है, तो चेनाब नदी पे है। पोंग, पोंग, पोंग जो बांध है ये किस नदी पे है, तो ब्यास नदी पे है, आपको अच्छे से याद रखना है, ठीक है। पोंग किस पे, तो ब्यास नदी पे है, हिमाचल प्रदेश में है ये। बेतवा, बेतवा माता, माता और बेटा, तो माता टीला और राजा घाट अच्छे से याद रखना, ये माता टीला और राजा घाट, राजा घाट को हम लोग रानी लक्ष्मी बाई भी बांध बोलते हैं। तो माता टीला या राजा घाट ये दोनों बांध जो है आपका बेतवा नदी पे है। अब कावेरी पे आ जाइए, अगेन बहुत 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 इंपॉर्टेंट, मैटूर बांध बहुत बार पूछा गया है, मैटूर बांध, शिव समुद्रम बांध, कृष्णा सागर बांध, ये तीनों जो है आपका कावेरी नदी पे है। मेटूर बांध आपका आंध्र प्रदेश और ताम आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के बीच में, शिव समुद्रम आपका कर्नाटका में है और जो आपका कृष्णा सागर है ये भी आपका कर्नाटका में है। ये दरोगा में पूछा गया था क्वेश्चन कि निम्बो निम्मो बाजगो निम्बो बाजगो जो ये बांध है किस नदी पे है? तो इंडस पे है और ये लद्दाख में है, निम्मो बाजगो बांध। तेहरी बांध, ये भी दरोगा में पूछा गया था कि तेहरी बांध किस नदी पे है? याद रखना भागीरथी और भीलगंगा के संगम पे है, भागीरथी और भीलगंगा, और कहाँ है? तो उत्तराखंड में है। उसके बाद बराकर नदी याद रखिएगा झारखंड में बहती है, और तीन बांध आपको याद रखना है जो झारखंड झारखंड में बना हुआ है, बराकर नदी पे तिलिया, मैथन और बाल पहाड़ी। उसके बाद निजाम सागर बांध, ये मंजीरा रिवर पे है और ये तेलंगाना में है। और कालपोंग, ये मैंने देखो जो मोटा से लिखा हुआ है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है। कालपोंग कहाँ है? तो कालपोंग जो बांध है या प्रोजेक्ट है ये कहाँ है? तो अंडमान एंड निकोबार में, याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद सुइल रिवर प्रोजेक्ट हिमाचल प्रदेश, कल, कल्पसर आपका गुजरात और मयूरक्षी आपको याद रखना है झारखंड एंड वेस्ट बंगाल। ऊपर वाला जो है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, दो तीन महीने एक्स्ट्रा नीचे में लिया है, ठीक है, इतना आपको यहाँ से करना है। इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक आपका आता है ये है आपका महत्वपूर्ण टाइगर रिजर्व। इसको हम लोग और पार्ट में करेंगे, अभी 40 मिनट हो गया है, ठीक है, और इसका बैटरी भी है। देखिए आपका सपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आपने सपोर्ट किया, मैं अगेन कहता हूं क्योंकि ज्योग्राफी एक ऐसा पार्ट है जो हम लोग थोड़ा कम पढ़ते हैं, मुझे पता है, बाकी तो आपको बहुत अच्छे से 2024 वाला जो बैच है उसमें हमने वर्ल्ड HISTORY हो चाहे बिहार स्पेशल हो, सब चीज़ हमने करवाया और प्रॉपर हर किसी का मैंने Pdf, एकदम बेहतरीन Pdf आपको प्रोवाइड किया, ठीक है। तो वो वाला, वो वाला ग्रुप का लिंक नीचे होगा, आप जुड़ जाइएगा। जय हिंद, और कैसा लगा जरूर बताइएगा।